अगर आपने ओ लेवल के चारों पेपर कंप्लीट कर लिए हैं और आपको किसी एक सब्जेक्ट का दोबारा से एग्ज़ाम देना है, मान लीजिए आपने पाइथन का एग्ज़ाम दिया होगा, उसमें आपका ग्रेड लो है, आपको लगता है कि मुझे इसका एग्ज़ाम दोबारा से देना है, तो उसको हम बोलते हैं इम्प्रूवमेंट फॉर्म। तो आज के सेशन में जानेंगे इम्प्रूवमेंट फॉर्म कैसे फिलअप करते हैं। सेकेंड थिंग ये है कि फॉर एग्जांपल आपका ग्रेड अच्छा नहीं आया है, तो क्या इसका इफेक्ट गवर्नमेंट जॉब में पड़ता है, हाँ या फिर ना? तो आपको बता दें कि जितनी भी गवर्नमेंट की वैकेंसीज अब तक आई हुई हैं उसमें ओनली एक लाइन मेंशन होती है कि आपके पास ओ लेवल का सर्टिफिकेट होना चाहिए। कहीं पर भी मेंशन नहीं होता है कि आपका ओ लेवल में ए ग्रेड होना चाहिए या फिर बी ग्रेड होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। ओनली सर्टिफिकेट हो, ऐसा वहाँ पर मेंशन रहता है। बट अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो आप दोबारा से एग्ज़ाम भी दे सकते हो। आइए जानते हैं कि आप दोबारा से कैसे एग्ज़ाम दे सकते हो। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना है, कैप्चा कोड को फिलअप कर देना है, देन आप इस इंटरफेस पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन दिखाई देगा click on this link to apply for exam, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए और ध्यान दीजिएगा जो इम्प्रूवमेंट फॉर्म है वो ओनली आप एक पेपर का फिल कर सकते हो जिसकी फीस फिफ्टीन हंड्रेड होती है। कितनी होती है? फिफ्टीन हंड्रेड होती है। यहाँ पर कुछ इश्यूज हो चुके हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करिएगा, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पर लॉग आउट हो गया हूँ, एक मिनट। यहाँ पर आपको शो करेगा कि भाई जो आप फॉर्म फिल कर रहे हैं इसका एग्ज़ाम जैन ट्वेंटी फाइव सेशन में होने वाला है। और सबसे पहले आपको यहाँ पर सेंटर सेलेक्ट कर लेना है, तो मैं यहाँ पर सेंटर सेलेक्ट कर लेता हूँ और आपको यहाँ पर दो चॉइस मिलती हैं। और ध्यान दीजिएगा इम्प्रूवमेंट फीस फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ होती है और ये ओनली आप एक सब्जेक्ट का ही दे सकते हो। यहाँ पर इनकी वेबसाइट में कुछ बग्स हैं जो कि ऑटोमेटिकली लॉग आउट कर दे रहा है, बट मैं आपको बता देता हूँ। Then module name of improvement, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके सामने M one, M two, M three, M four चारों पेपर शो होंगे। आपको जिस भी पेपर का दोबारा से एग्ज़ाम देना है उस पेपर को सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद इसको चेक कर दीजिए एंड प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिएगा। देन आपसे फीस पेमेंट करने के लिए बोलेगा तो आप फीस पे कर देंगे तो जो आपका पेपर है लॉक हो जाएगा और आप लोग एग्ज़ाम दे पाएंगे। अगर आपने O Level Complete कर लिया है और गवर्नमेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ऐसे में आपको पता है कि आजकल मोस्टली गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स में कंप्यूटर के एमसीक्यूज़ पूछे जाते हैं। तो हमने आप लोगों की रिक्वायरमेंट, आपकी रिकमेंडेशन पर हमने कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए कंप्यूटर एमसीक्यूज भी प्रोवाइड करने शुरू कर दिए हैं और ये सभी किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए एमसीक्यूज आप लोगों को यहाँ पर कैटेगरी वाइज मिल जाते हैं। तो आप इनको चेकआउट करिए, एक्सप्लोर करिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट और यूज़फुल कंटेंट आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है, ठीक है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इसको चेकआउट कर सकते हैं। आपके पास कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू।